Hello everyone, welcome back my channel knitting with sarita. देखिए, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा दो कलर का डिजाइन लेके आई हूँ। ये डिजाइन बहुत ही इजी है, बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकते हैं। आप इस डिजाइन को बच्चों के sweater, full sweater में आप डालें तो बहुत सुंदर लगेगा। पूरे अगर full sweater में इसको डालेंगे तो। इसके अलावा आप इसको cardigan में, गर्ल्स cardigan, हाफ कोटी में भी डाल सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा। और कलर आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ले लें। ये राइट साइड है, इसका बैक साइड ऐसा लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए फोर के मल्टीपल में आप फंदे ले लें प्लस वन। ये डिजाइन एक कलर टू रो में कंप्लीट होता है। ये देखिए, बहुत ही सुपर इजी है ये। अभी देखने के बाद या बनने के बाद आपको खुद ही पता चल जाएगा। चलिए इस डिजाइन को बनाते हैं, कैसे बनाना है। इसमें मैंने सेवनटीन स्टिच ले रखे हैं और फंदे डालने के बाद दो लाइन ऐसे ही निकाल दिए। अब हम ये राइट साइड है, डिजाइन बनाना स्टार्ट करती हूँ। न्यू कलर का ऊल लगाऊंगी मैं। ये देखिए, फर्स्ट के मैं सीधे ऐसे थ्री स्टिच हम सीधे कर लेंगे, one two three. New colour से थ्री सीधे करने के बाद वन स्टिच स्किप कर लूंगी, बिना बुने ही निकालना है। फिर थ्री स्टिच सीधे ऐसे, one two three, then one skip. यही पैटर्न रिपीट करना है, one two three, one skip, one two three, one skip और लास्ट में एक सीधा इस कलर से बना दूंगी। वन रो कंप्लीट हो गया। रॉन्ग साइड है, सेकंड रो। अब देखिए, इस वाले को हम सीधे निकालेंगे, सीधे बुनाई कर लूंगी मैं इसकी। ये देखिए, अब धागा अपनी तरफ जो हमने स्किप किया है व्हाइट कलर के स्टिच को, उसको हम स्किप कर लेंगे। धागा आगे साइड, इन थ्री स्टिच को हम सीधे बना लेंगे।
वन, टू, थ्री, धागा अपनी तरफ़, फिर इसको स्किप कर लूँगी। धागा बैक, ये बैक साइड है, उल्टे साइड है, फिर इन तीन फंदों को हम सीधे बना लेंगे। दो, तीन, धागा यहाँ, फिर इसको स्किप, धागा बैक, ऐसे ही हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। यही रिपीट करना है। One, two, three, two row इस इस कलर से हो गए। अब हम व्हाइट कलर लगाएँगे। एक कलर से दो रो कंप्लीट करनी है। ये देखिए, थर्ड रो है। फ़र्स्ट स्टिच हम ऐसे सीधा बना लिया है। देन सेकंड को हम स्किप कर लेंगे। फ़र्स्ट रो में हमने थ्री एक ही कलर से बनाए थे, लेकिन इसमें एक ये करना है, फिर स्किप कर लेना है, फिर ये तीन, वन, टू, थ्री, इन तीनों को हम सीधा कर लेंगे। वन स्किप, ये ध्यान रखें तीन सीधा करने में बीच का जो फंदा है वो व्हाइट आना चाहिए। तीन सीधे होंगे, One, two, three, one skip, one, two, three, one skip करना है, लास्ट के थ्री वाइट कलर से। ये देखिए फोर्थ रो है। अब देखिए जो हमने बुनाई की है उसको हम बैक साइड से भी सीधा कर लेंगे। वन, सीधे करने हैं इसको, टू, थ्री, धागा अपनी तरफ़, स्किप किया हुआ फंदा स्किप कर लेंगे, धागा बैक, वन, टू, थ्री, सीधे करने हैं। सेम पैटर्न रिपीट करना है फिर पूरे रो में। वन, टू, थ्री, धागा अपनी तरफ़, इसको स्किप कर लेंगे और लास्ट स्टिच हम सीधा कर लेंगे। फोर रो हो गए। और फिर हम यही कलर, दूसरा कलर यूज़ करेंगे दो लाइन के बाद। अब सेम हम रिपीट करेंगे। अब देखिए फ़र्स्ट रो फिर से रिपीट होगा। फ़र्स्ट के थ्री स्टिच हम ऑरेंज से करेंगे, वन, टू, थ्री, ये स्किप कर लेंगे। व्हाइट में व्हाइट ही आना चाहिए। ये देखिए थ्री स्किप, वन, ये देखिए सेकंड वाले में ऑरेंज आएगा, टू, थ्री, One skip, one, two, three, one skip, one, two, three, one skip करना है, लास्ट वाला सीधे बना लेना है। बैक साइड है, सेम रिपीट होगा। जो हमने बुनाई किया है उसको हम सीधा बना लेंगे बैक साइड को, और जो हमने स्किप किया है उसको स्किप ही करना है। ये देखिए, इन तीनों को सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ, इसको स्किप किया, इनको सीधा बना लेंगे। वन, टू, थ्री, स्किप और लास्ट के थ्री सीधे। ये देखिए, डिजाइन बनना स्टार्ट हो गया। अब हम सेम रिपीट करेंगे दो दो लाइन करके। तो हम इसी पैटर्न को जब हम कंटिन्यू बनाएँगे तब हमारा पैटर्न बनके ऐसा लगता है। ये देखिए, है ना बहुत इजी। तो आपको मेरा ये पैटर्न अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा तो मेरे इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि कैसा लगा। और मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thanks for watching.